दोस्तों स्वागत है आपका हमारे वेब डेवलपमेंट कोर्स में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे HTML में table, colspan and rowspan क्या होता है। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो हमारा सबसे पहला टेबल है जिसमें नेम लिखा हुआ है, ये हमारा colspan Table है। जिसमें अप्रैल लिखा हुआ है, ये हमारा rowspan Table है। तो इसको हम HTML में कैसे क्रिएट करते हैं, तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने जाएंगे कोड एडिटर में, ठीक है। ये अभी हमने एक टेबल बनाया हुआ है, ठीक है। अभी जो हमारा टेबल का ओवरव्यू है इस तरह से है, ठीक है। तो अब इसमें हम colspan and rowspan को हम यूज करेंगे। तो ये हमने एक नॉर्मल सा टेबल यहाँ पे बनाया हुआ है। तो जैसे कि सबसे पहले मुझे इसमें स्टार्ट करना है colspan, जैसे कि colspan इस तरह से, जिस तरह से ये नेम है, ठीक है। तो इस तरह से इस टेबल को मेरे को यहाँ पे बनाना है। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपने कोड एडिटर में। तो जो हमारा टी एच है, ठीक है, तो अभी हमारे टी एच में तीन नाम है, यानी नेम, कॉन्टैक्ट और कंट्री। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसको एक को डिलीट कर देंगे। अब यहाँ पे हम कंपनी और कॉन्टैक्ट यहाँ पे रहने देते हैं, ठीक है। तो अब जो हमारा टेबल है कंपनी, कॉन्टैक्ट और यहाँ पे ब्लैंक है। तो अब मेरे को क्या करना है, जो कंपनी वाला है और कॉन्टैक्ट वाला पार्ट है, यानी कंपनी वाला पार्ट कॉन्टैक्ट वाले पार्ट में ऐड हो जाए और कॉन्टैक्ट वाला पार्ट जो है वो यहाँ पे ऐड हो जाए, ठीक है। यानी कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे करना है, जिस तरह से हमने नेम पे किया हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने टी एस टैग में जाएंगे, ठीक है। तो अब इसको हमें क्लास देंगे colspan, यानी यहाँ पे लिखेंगे हम colspan, C O L colspan. अब यहाँ पे हमें कर, कर देना है यहाँ पे टू, यानी वो टू बॉक्स को, यानी टू, यानी अगर हम यहाँ पे टू करेंगे तो अब एक बॉक्स जो है हमारा टू बॉक्स में मर्ज हो जाएगा। अब जैसे हम यहाँ पे टू करके इसको वो कंट्रोल सेव करते हैं तो यहाँ पे अब हमारा ये ऐड हो चुका है, यानी ठीक है, यानी ये हमारा कंपनी है और ये कंपनी हमारा दो बॉक्स में आ रहा है और जो हमारा कॉन्टैक्ट है वो थर्ड वाले बॉक्स में मूव हो चुका है। तो इस ये होता है हमारा colspan, ठीक है। अब हमें करना है rowspan, ठीक है। rowspan हमारा होता है ये इस तरह का, जिस तरह से अप्रैल है, यानी इस तरह से लेफ्ट में हमारा बॉक्स बॉक्स कॉलम आ रहा है और ये हमारा रो है। तो अब हम करते हैं rowspan. तो rowspan को करने के लिए सेम जैसे हमने उसमें क्या है, colspan की जगह हम वहाँ पे rowspan कर देंगे, ठीक है। अभी जो हमारा टेबल है वो इस तरह से है, ठीक है, यानी ये अभी हमारा colspan है। अब हमें इसको बनाना है rowspan. तो अब हम बनाएंगे rowspan. तो इसके लिए फ़िलहाल के लिए मैं इसको मैं यहाँ पे हटा दे रहा हूँ colspan को, यानी ये हमने कर लिया है। तो मैं इसको कमेंट कर देता हूँ यहाँ पे। कमेंट करने के लिए यहाँ पे इसको मैं कमेंट कर दे रहा हूँ, नहीं कमेंट नहीं करते हम यहाँ पे colspan की जगह पे बस हम rowspan कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं colspan की जगह यहाँ पे rowspan कर देता हूँ और इसको हम सेव करेंगे और अपने पेज का स्टाइल चेक करेंगे। तो देखो दोस्तों, ये अब हमारा यहाँ पे rowspan यहाँ पे बन चुका है। यानी देखो ऊपर, यानी दो जो हमारी रो है वो यहाँ पे हमारी मर्ज हो चुकी है। अगर मैं इसको यहाँ पे तीन कर देता हूँ या मैं चार कर देता हूँ तो अब यहाँ पे चार टेबल यहाँ पे आपस में मर्ज हो जाएंगी। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे फोर किया तो अब यहाँ पे मेरे जो चार कॉलम है वो अब आपस में मर्ज हो चुके हैं। ये देखिए इस तरह से। अगर मैं यहाँ पे छः कर देता हूँ या पाँच कर देता हूँ तो मेरा यहाँ पे और कॉलम मर्ज होते चले जाएंगे। मैं यहाँ पे पाँच कर देता हूँ तो यहाँ पे मेरे पाँच कॉलम यहाँ पे हो, मर्ज हो चुके हैं। तो दोस्तों ये होता है हमारा colspan और rowspan. ठीक है, तो इस तरह से हम html में colspan और rowspan का हम यूज करते हैं। ठीक है, rowspan का यूज करने के लिए जिस भी टी आर ए टी डी में हमें colspan करना है तो वहाँ पे colspan लिख देंगे equal to double inverted comma, उसके अंदर यहाँ पे हम लिख देंगे जो भी हमें कॉलम, जितने भी कॉलम यहाँ पे मर्ज करने हैं। अगर दो करने हैं तो यहाँ पे दो कर देंगे, तीन लिखने हैं, तीन करने हैं तो तीन मर्ज करने हैं तो यहाँ पे तीन कर देंगे। rowspan की जगह आपको आप colspan कर सकते हैं। ठीक है, बस इस तरह से आप rowspan and column colspan table आप क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।